भारत और इंग्लेंड के बीच इन दिनों पांच मैचो कटे सिरीज चल रहा है जिसमें भारत की टीम एक्ट सिरीज में अगे चल रही है ऐसे में भारत के सामने इंग्लेंड के खिलाफ रिकार्ड बनाने का सुनहरा मौका है इन सब के बीच में एक बात और है जिसमें यह बताया जा रहा है कि भारतिय टीम आने वाले दिनों में ICC सिरीज जीत सकती है ऐसे में आपको लग रहा होगा कि पिछले साल ही तो भारत के सामने बिशकप 2023 जीत कर ICC सिरीज जीतने का सुनारा मुका था लेकिन भारतिय टीम फाइनल मुकाबलों में अस्टेडिया के सामने हार का सामना करना पड़ा इस हार के साथ साथ भारतिय टीम का 11 साल बाद एक बार फिर से वह सपना धरा का धरा रह गया भारतिय टीम ने उस बिसकप मुकाबले में जिस तरह से खेली उसे देखते हुए यह लगहित नहीं रहा था कि भारत यह मुकाबला किसी भी तरह से हार सकती है लेकिन फाइनल मुकाबले में भारतिय टीम की एक न चली और आखिरकार हार का सामना करना पड़ा ऐसे में अब सवाल उठता है कि भारत को फिर से ICC सिरीज जितने के लिए प्रियास करना होगा और फिर से वो सारी चीजें करनी होगी अब को बता दें कि आने वाले देड़ साल में भारती ये टीम तीन ICC सिरीज में हिसा ले लगी ऐसे में कहा जा रहा है कि भारत के सामने एक बार फिर से सुनहरा मौका आया है ICC सिरीज जितने का अपको बजादें कि IPL 2024 समाप्त होने के बार T20 बिसकप की सुरुआत हो जाएगी इस बार T20 बिसकप की मेजबानी बेस्टिंडिच कर रहा है इस साल होने बाले बिसकप के शुरुआत 1 जून से 29 जून तक होगा इस बिसकप को जित कर भारत 11 साल पुराने सपने को फिर से सकार कर सकता है इस T20 बिसकप के बाद अगले साल चेंपियन ट्रोफी 25 का आयोजन होना है अगले साल होने बाले चेंपियन ट्रोफी कायोजन पकिस्तान में किया जाएगा ऐसे में भारत की टीम ICC चेंपियन ट्रोफी पर भी अपनी जजर गड़ाए रखना चाहेगी चेंपियन ट्रोफी समात्थ होने के बाद 2024 25-20 बिश्विट्टेस चेंपियन सिप का फाइनल होना है WTC का फाइनल मुकाबला जून 2025 में होगा फिछले दो बार से भारत टेस्ट चेंपियन सिप में संदार प्रदसन करता रहा है लेकिन फाइनल मुकाबलों में टीम को हार मिल जा रही है ऐसे में भारतिये टीम को यहां भी संभल कर खेलना होगा और अपनी नजरें यहां भी गड़ा कर रखनी होगी आपको बजातें कि WTC का फाइनल मुकाबला इंग्लैंड्स के लॉट्स के मैजान पर खेला जाएगा ऐसे में इन तीनों स्रीज पर भारत की नजरें अभी से बनी हुई है ऐसे में आने वाले 15 महिने भारतिये टीम के लिहाद से काफ़ी महत्पून होने वाले हैं खासकर रोहित सेना के लिए भी यह काफ़ी महत्पून होगा अलाकि भारतिये टीम बिसकप 2030 का फाइनल भले ही हार गई लेकिन भारतिये टीम ने जिस तरह से खेल दिखाया उससे यह नहीं लगता कि आने वाले दीनों में भारतिये टीम का फ्रेलोसन अचानक से खराव होने वाला है ऐसे में टीम मनेज्मेंट और कप्तान को इन दीनों सीरीज को लेकर धिअन देने की जरूत है खिलाडियों के चैन की परकिरिया पर भी ध्यान देने की जरूवत है भारतिय टीम के ऊपर एक आरोप यह भी लगता रहा है कि महन सी धोनिक के टीम से बाहर होने के बाद टीम ICC सिरीज जितने में नकाम रही है यह सचाई भी है ऐसे में कोज और खिलाडियों को यह दिखाने की जरूवत है कि उनमें अभी भी वही इंटेंट है जो धोनी के रहते भर में टीम के साथ हुआ करता था खासकर भारतिये फैंस लंबे समय से एक सिरीज जितने का इंतजार कर रहे हैं भारतिये फैंस समचमाती टोफी के साथ भारतिये टीम को देखना चाहती है आपको क्या लगता है भारतिये टीम आने वाले समय में होने वाले ICC सिरीज में अपना जलबा दिखा पाएगी आप हमें केमेंट करके जिरूर बताए सब्सक्राइब